वेलकम बेक टू ग्यानवर्शा आज हम लोग डिसकस करेंगे गलाइकोजीनोलाइसिस के बारे में लास्ट वीडियो में हमने डिसकस किया था गलाइकोजन सिंथेसिस के बारे में गलाइकोजेनिसिस के बारे में ठीक है आज हम बात करेंगे गलाइकोजन के ब्रेकडाउन के तो चलिए स्टार्ट करते हैं, glycogen means glycogenolysis, glycogen का breakdown होना, वो होता है हमारा glycogen का breakdown होने को हम बोलते हैं glycogenolysis, ठीक है, अब देखिए, आपको याद हो, अगर आपने वो वीडियो नहीं देखिये, तो वो वीडियो में इस वीडियो के end में लिंक देदूँगी, आप वहाँ स 6-phosphate बना था ठीक है अब glucose 6-phosphate से glucose 1-phosphate बना था with the help of enzyme mutase ठीक है glucose 1-phosphate क्योंकि यह active नहीं था तो glucose UDP बना था ठीक है अब glucose UDP बना था ठीक है अब glucose UDP बना था पाइरो फोस्फोराइलेस की help से बना था अब glucose UDP जो है with the help of enzyme glycogen synthase and branching enzyme की help से वो glucose की moiety glycogen में add हो गई थी ठीक है glucose के और जो बाकी molecules थे उसमें add हो गई थी यह तो हमारी process थी जो इधर की हमने अभी बात की वो थी हमारी glycogen की synthesis glycogenesis ठीक है अब हम बात करेंगे glycogenolysis के बारे में देखिए अब जो आपका glycogen बना है जो आपका body में store है glycogen कहां पर store है liver में and muscle cell में आपको याद हो हमने बात की थी कि liver में ज्यादा amount में glycogen store होगा in comparison to muscle cell क्यों ऐसा क्यों होगा क्योंकि जब हमारी muscle cell को जरूवत होगी तब ही muscles अपना glycogen तोड़ेगा लेकिन body में अगर कहीं भी हमारे body में अगर कहीं भी हमें जरूवत है glucose की तो liver cell ही ऐसा बिचारा है कि वो जाके glycogen को तोड़ेगा समझ रहे हैं अगर पूरी body में कहीं भी जरूवत है तो liver cell तोड़ेगा अपने glycogen को लेकिन muscle cell सिर्फ तब ही glycogen को तोड़ेगा जब muscle cell को नीड होगी ठीक है तो बहुत selfish है muscle cell समझ रहे हैं तो देखिए अब glycogen को तूटना है ठीक है glycogen बनेगा आपका glucose ठीक है तुमारी ज़रूवत पूरी कर सकूं तो वह अपने आपको तोड़ेगा glucose में ठीक है तो देखिए कैसे तूटेगा आप हमें वह देखना है उस प्रोसेस को हम बोलता है glycogen अब glycogen की मोईटी तूटेगी glucose में glycogen की मोईटी तूटेगी किसमें glucose 1-phosphate में glycogen का जो molecule है वो तूटेगा glucose 1-phosphate में with the help of enzyme glycogen phosphorylase ठीक है दुबारा सुनिए glycogen का molecule ठीक है glycogen पूरा glucose की polysacride है अब एक glucose उसमें से तूटेगा ठीक है अब अब glucose ठीक है किस एंजाइम की help से glycogen phosphorylase की help से अब ध्यान से सुनिए आपको मैं और clear view से दिखाती हूं यह अपका glycogen है ध्यान से देखिए यह अपका glycogen है यहाँ पर non-reducing होगा तो वो सिर्फ और सिर्फ non-reducing end से होगा ध्यान से सुनिए यह non-reducing end है यह आपको दीख रहे हैं यह non-reducing end है तो ग्लाइकोजन में एक reducing end होता है और एक से जादा non-reducing end होते हैं दुबारा सुनिए बहुत important है यह point पहली बात non-reducing end से glucose add होगा या remove होगा समझाई यह बात glucose add होगा या remove होगा non-reducing end से और आप से पूछा जाए अगर ग्लाइकोजन में कितने non-reducing end होते हैं तो आप कहेंगे more than one और कितने reducing end होते हैं only one सिर्फ एक reducing end होता है और एक से जादा non-reducing end होते हैं बात समझाई आपको तो देखिए अब अब जो glycogen phosphorylis देखिए यहाँ पर act करेगा और इनको तोड़ेगा non-reducing end से एक एक करके वो तोड़ना शुरू करेगा glucose की moiety को इतनी बास समझा रही है glucose की moiety को वो एक एक करके तोड़ना शुरू करेगा तो देखिए जब glycogen phosphorylis एक्ट कर रहा है बेखिए glycogen phosphorylis ने act किया तो glucose की moiety तूट रही है लेकिन देखिए glucose की moiety glucose 1-phosphate में तूटेगी समझा रहा ह इतना समझाया आप थोड़ा सम ग्लाइकोजन फॉस्फोराइलिस के बारे में पहले पढ़ते हैं ड्यूरिंग ग्लाइकोजीनोलाइस टर्मिनल ग्लुकोज रेसेडियू रिमूव एस डी ग्लुकोज 1 फॉस्फिट जी वन पी समझाया टर्मिनल से आपके ग्लुकोज की मोईटी टूट रही है और क्या दे रही है आपको जी वन पी ग्लुकोज वन फॉस्फिट का मॉलिक्यूल ठीक है ग्लुकोज की एक अगेन ग्लुकोज यह किस फॉर्म है ग्लुकोज वन फॉस्फिट ठीक है नॉन रिडुजिंग तोटेगी, glycogen phosphorylase attacks exoglycosidic bond, आप देखें खोद ही है, यह exoglycosidic आपका bond है कि नहीं, यह terminal से तूट रहा है तो यह exoglycosidic, endoglycosidic means अंदर वाला, अंदर जो bond है, उन्हें हम बोलेंगे endoglycosidic, लेकिन glycogen phosphorylase कहां act कर रहा है, exoglycosidic, means बाहर की terminal की तरफ तोट रहा है, तो यह कहां act करता है, exoglycosidic bond पर, ठीक, attacks exoglycosidic bond, glycogen phosphorylase, इसमें co-factor कौन सा है, co-factor pyridoxal phosphate, glycogen phosphorylase के लिए, co-factor कौन काम करता है, pyridoxal phosphate, ठीक है, next चलिए, glycogen phosphorylase act repeatedly on the non-reducing end of glycogen, until it reaches a 0.4 glucose residue, away from alpha-16 branch point, द्यान से सुने इसका क्या मतलब है, देखिए, glycogen phosphorylase कब तक act करेगा, यह दीख रहे हैं, आपको 4 residues away रह गया, यह branching point है, 4 residues away रह गया ना, branching point के, देखिए, 4 residues away रह गया ना, तो तब तक glycogen phosphorylase act करेगा, तब तक act करेगा, जब 4 residues रह गए हैं, D branching enzyme में, ठीक है, यहां तक, यहां तक तोड़ देगा, यहां के बाद glycogen phosphorylase रुख जाएगा, समझाई यह बात, यहां तक तोड़ने के बाद glycogen phosphorylase रुख जाएगा, देखिए, यही बात यह लिख रह रही है, glycogen phosphorylase act repetitively on the non-reducing end of glycogen until it reaches a 0.4 glucose residue away from alpha-16 branch point, ठीक है, यह इतना बात समझाया, अब बात करते हैं, glycogen phosphorylase के लिए कौन activator है और कौन inhibator है, देखिए, आप मुझे खुद बताईए, आपका मोटिफ क्या है, इस glycogenolysis में, glucose बनाना, अब आप मुझे बताईए, अगर आपकी बॉड़ी में glucose है, तो क्या आप glycogen को तोड़ेंगे, नहीं, तो glucose एक inhibitor की तरह हो गया, अगर आपकी बॉड़ी में glucose 6-phosphate है, तो क्या आप glucose को तोड़ेंगे, नहीं, अगर आपकी बॉड़ी में ATP है, देखिए, तो डीको जीनोलाइसेस होगी, नहीं होगी, समझ रहें हैं बात, लेकिन अगर आपकी बॉड़ी में AMP है, तो AMP जो है, ATP में बनने के कोशिश करेगा, तो यह ऐजा एक्टिवेटर काम करेगा, AMP, ठीक है, AMP ऐसा एक्टिवेटर काम करेगा, क्योंकि इसे ATP में बनना होगा, क् अगर आपकी बॉडी में, अगर ATP की कमी है तो वो AMP क्या है? ऐजा एक्टिवेटर, अगर ATP बहुत जादा है, ग्लुकोज फोसिक्स फोसफेट है या ग्लुकोज है, तो वो ऐजा इनिवीटर काम करेंगे, ठीक है? आपको यह ग्लाइकोजन फॉस्फोराइले अच्छी तरीके से समझाये हुआ अब द्यान से सुनिए अब क्यूंकि यह चार मोईटी रह गई ठीक है अब यह कैसे तूटेंगी तो देखिए डी ब्रांचिंग एंजाइम हेल्प करेगा इसके दो रोल होते हैं डी ब्रांचिं यह क्या करेगा यह तेन मोईटी लेगा और यह ट्रांसफर कर देगा यह तेन शी अगोस इजातिक है इसके यह तंटेने रोल होते हैं इसे यहाँ पर क्या कर दिगाँ कॉन रोल evacuate डी आंज्ग ऑप कोषान एंजाइम कोड्य त्रांसफर करना चायां एकृत प्र्रणरी एं जिह तीन मोहिटी हैं इने अब देखिछ अब ये एक मोहिटी आपकी बचिछò तो डिब्रांचिंग एंजाइम उसे कौन सा एंजाइम वीब्यामा, पहले सुनिये alpha-1-6 glucosides जो है यह देखिए alpha-1-6 glucosides इस moiety को तोड़ देगा ठीक है और क्या बनेगा glucose अब ध्यान से देगा सुनिए मेरी बात जब यहाँ पर glycogen phosphorylase ने एक्ट किया तो क्या बना आपका glucose 1 phosphate लेकिन transferase activity से तो यह transfer हो गई तो कुछ रिमूव नहीं हुआ लेकिन जो यह डी ब्रांचिंग एंजाइम ने जो कि यह आपका alpha-1-6 glucosides है इसने क्या दिया glucose देखिए यहाँ glucose 1 phosphate मिला है यहाँ क्या मिल रहा है लेकिन कितना मिल रहा है सिर्फ और सिर्फ एक glucose यहाँ कितने सारे आपको जो ब्रांचिंग पॉइंट है वहाँ से चार glucose के molecules नहीं रह जाती ठीक है तो चार molecules रह गए तब तक रिमूव होते रहे और किस फॉर्म में glucose 1 phosphate की फॉर्म में रिमूव होते रहेंगे ठीक है इतनी बास समझ आई अब क्या होगा कि यह जो चार बचे इन में से तीन जो है D-branching enzyme का ही एक पार्ट होता है यह ट्रांस्फरेस activity होती है D-branching enzyme में यह ट्रांस्फर कर देगा यह तीन जो glucose के molecule है अनदर ब्रांच यह दूसरी ब्रांच है दूसरी ब्रांच पर ट्रांस्फर कर देगा उसके non-reducing end पर ट्रांस्फर हो गाए अब यह जो अकेला बचा है यह रिमूव हो जाएगा विद दे हल्प आफ एंजाइम एल्फा वन सिक्स ग्लुकोस आइडेस की हल्प से यह ग्लुकोस की फॉर्म में ग्लुकोस रेसिड्यू एंड ट्रांस्फर द इस ट्रांस्फर करेगा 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 इस second the remaining glucose residue which is still attached, एक glucose moiety attached है अभी भी ब्रांच से, is removed by an alpha-16-glucosidase activity of the same debranching enzyme, ठीक है, अब ध्यान से सुनिए, अभी यह आप correlate कर पाएंगे, thus about 92% of glycogen residue are converted to glucose 1-phosphate and remaining about 8% those at the branch point are converted to glucose, समझ आ रहा है, देखी, 92% जो है, आपके जो glycogen residue है, वो तो convert होगा glucose 1-phosphate में, और aprox-aprox 8%, क्योंकि एक ही glucose न, एक ही glucose, अगर हम काफी सारे glycogen में इस तरीके से टूटेंगे, तो aprox-aprox 8% जो है, वो glucose में convert होगा glycogen, और 92% aprox-aprox glucose 1-phosphate में convert होगा, समझ अब हम next चलते हैं, अब बात आती है, अब देखिए, अगर आपका अब ध्यान सुनिए, अब यहाँ पर glucose 1-phosphate बन गया, अब glucose 1-phosphate तो mutase की health से glucose 6-phosphate बन जाएगा, अब वो चाहें glycolysis में चाहें, चाहें glucose बने कुछ भी हो सकता है, ठीक है, अब बात चलते हैं आगे समझ आगे न, glucose 1-phosphate बन गया, glucose 1-phosphate बन गया, तो mutase की health से glucose 6-phosphate बन जाएगा, अब glucose 6-phosphate चाहे तो glycolysis में जा सकता है, चाहे तो वो किसी भी cycle में जाए और या फिर वो glucose बन सकता है, ठीक है, समझ आए आपको, अब हम next चलते हैं, regulation of glycogen metabolism, अब ध्यान से सुनिए, regulation of glycogen metabolism, देखिए, दो, दो चीज हैं, एक है हमारा insulin और एक है हमारा glucagon, ठीक है, insulin, देखिए, insulin तब एक्ट करता है, insulin, insulin तब एक्ट करता है, जब आपकी बाडी में glucose की concentration जादा हो जाती है, और उसे glycogen बनाना है, और glucagon कब एक्ट करेगा, जब बाडी में glucose की जरूरत है, जब बाडी में glucose की नीड़ेड है, तो वो glycogen पे एक्ट करेगा और glucose बनेगा, ठीक है, अब ध्यान से सुनिए, इस सेम वे, glucagon जैसे एक्ट करता है, वैसे ही epinephrine act करता है, ध्यान से सुनिए, हर्मोन है यहाँ पर, यह जो हर्मोन लिख रहा है, यहाँ पर हर्मोन है हमार भी खरते, glucagon and epinephrine, वो क्या करेंगे, ATP को C-A-M-P में बनाएंगे, cyclic AMP में बनाएंगे, ठीक है, cyclic AMP क्या करेगा, देखे, protein kinase A जो है, इनेक्टिव है, वो उसे active कर देगा, C-A-M-P, C-A-M-P क्या करेगा, protein kinase A को activate कर देगा, एक्टिव होगा, protein kinase A, protein kinase A क्या करेगा, फॉस्फोराइलेस काइनेस उसी एक्टिफ करदेगा। ध्यान से सुनिए। सबकुछ इनेक्टिफ पड़ा हुआ है कि खाए। अब आपको г्लूकोस की जरूवत हैं बॉड़ी में। ध्यान से सुनिए। आपको बॉड़ी में ग्लूकोस की जरूवत है। और सब कुछ आपके बोड़ी में इनेक्टिब पड़ा हुआ है इस तरीके से याद रखिए तो आपके ग्लुकागोन और एपिनेफरिन आएंगे वो एटीपी को सी एमपी में कनवर्ट करेंगे करेंगेंगेंगेंगेंगेंगेंगेंगेंगेंगेंगेंगेंगेंगेंगेंगेंगेंगेंगेंगेंगेंगेंगेंगेंगेंगेंगेंगेंगेंगेंगेंगेंगेंगेंगेंगेंगेंगेंगेंगेंगेंगेंगेंगेंगेंगेंगेंगेंगेंगेंगेंगेंगेंगेंगे ATP ने CMP बनाया, ATP से CMP बना, Adenylate Cyclase के थरू, CMP बनने के बाद उसने protein kinase A को activate किया, protein kinase A ने phosphoryalase kinase को activate कर दिया, phosphoryalase kinase ने phosphoryalase B को phosphoryalase A में convert किया, दिख रहे है आपको, phosphoryalase B को एक्टिव है फॉस्फोराइलेस यहाइगा डूको ज़द फॉस्फोराइलेस यह है ग्लाइकोजन फॉस्फोराइलेज यही है समझ आ रहा है को तो अब समझ आया कैसे हुआ हॉर्मोन कौन से हैं ग्लुकागोन एपिनेफरिन ग्लुकागोन और एपिनेफरिन ने क्या किया ATP-CAMP में बन गया अब CAMP ने प्रोटीन काइनेज A को एक्टिवेट किया प्रोटीन काइनेज एक्टिवेट किया फॉस्फोराइलेज काइनेज ने फॉस्फोराइलेज एक्टिवेट किया फोस्फोराेलिस B इनक्टिव होता है, फोस्फोराेलिस A आक्टिवेट किया है, फोस्फोराइलिस A ने क्या किया? जलयाइकोजन को ग्लूकोज वन फोस्फवेट में बना दिया, समझ आया? अब बात आई इंसुलिन की, चलो ए तो ग्लूकाग उन O Cr- giving अब ध्यान से सुनिए, इंसुलिन कहां एक्ट करेगा, इंसुलिन क्या करेगा, जो यहां पर फॉस्फोराइलिस B जो फॉस्फोराइलिस A बन रहा है, इंसुलिन फॉस्फार्टेस एंजाइम को रिलीस करेगा, इंसुलिन एक्टिवेट कराएगा, और जो फॉस्फोराइलि है उसे बी में बनवा देगा अब क्योंकि बन घया तो इनेक्टिव हो गई तो ग्लाइकोजन से ग्लुकोज नहीं बन पाएगा जो कि इंसूलिन का काम है, इंसूलिन कहां से रिलिज होता है, बीटा सेल्स ओफ पैनक्रियास, ठीक है, पैनक्रियास में बीटा सेल्स होती है, आपको पैनक्रियास, समझा है आपको, I hope आपको पाथवे क्लियर हुआ होगा, रेगुलेशन कैसे होता है, तो अगर हम इन पाथवेस क की बात करें अब आप को डिलेट करते हूं चलिएगा देखे गलाइकोजन का सिंथेसिस होना तो क्या इंसुलेन गलाइकोजन बनवाएगा बिल्कुल इस्टुमिलेट करेगा इस प्रोसेस को इंसुलेन गलाइकोजन इस को इस्टुमिलेट करेगा इफेक्ट ऑफ का काम क्या है ग्लुकोज डिलीज करना पर यहां तो ग्लाइकोजन बन रहा है तो यह इस प्रोसेस को इनिविट करेगा ठीक है अब ग्लाइकोलाइसिस में क्या होता है ग्लुकोज का ब्रेकडाउन होना ठीक है तो इंसुलिन क्या करेगा इस्टुमिलेट कराएगा इसे ठीक यहां Glucogon की spelling G-L-U आएगा, ठीक है, Gluconeogenesis, Gluconeogenesis means glucose का बनना, non-carbohydrate precursor से, नियो means non-carbohydrate precursor से, glucose का बनना, तो insulin इनेविट करेगा, Glucogon और Efinephrid एक्टिवेट करेगा, I hope आपको यह अच्छी तरीके से clear हुआ होगा, देखिए, Pathfinder में यह एक टेबल दे रखिए आपक से request करूँगे, आप लोग इसे अच्छी तरीके से याद कर लीजेगा, Born-Greaky disease, यह glycogen storage disease है, ठीक है, Born-Greaky disease, POMS disease, Hurts disease, Tories disease, MC Ardol disease and Anderson disease, इसमें बता हुआ है कौन-कौन से enzyme deficiency होती है, किसकी वज़े से यह disease हो जाती है, तो यह बहुत important है, आप इसे अच्छी तरीके से या प्रोसेस होती है, glycogenolysis किस तरीके से एक्ट करती है, अगर आपको कोई डाउट हो, आप ग्यानवर्शा-query at the rate gmail.com पर mail करके पूछ सकते हैं, आपको यह material ग्यानवर्शा-telegram चैनल पर मिल जाएगा, अगर आपको यह वीडियो पसंद आई है, तो आप इसे लाइक कीज हमारी चैनल को सब्सक्राइब कीजिए और कमेंट कर सकते हैं, ठैंक यू